हेलो बच्चों, welcome है आप सभी का रश्मि मैम की एजोन क्लास में। तो रश्मि मैम है साथ, फिर डरने की है क्या बात। तो बच्चों I hope कि आप लोगों को जो पिछली क्लास थी एस्टिमेशन और अप्रॉक्सीमेशन की, उसमें बहुत मज़ा आया होगा, बहुत कुछ आप लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। और उसके बाद आज की जो हमारी क्लास है वो rounding off की क्लास है। इसमें हम लोग पढ़ेंगे कि हम लोग estimation to the nearest tens by rounding off, tens का पढ़ेंगे, फिर उसके बाद हंड्रेड्स का पढ़ेंगे, फिर थाउजेंड्स का पढ़ेंगे, ठीक है। तो क्लास शुरू करने से फटाफट से चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए और वीडियो को पूरा देखिएगा अगर आपको rounding off के बारे में अच्छी जानकारी चाहिए। rounding off में आप लोग कहीं पे भी कंफ्यूज नहीं हो, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको ये वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी, स्किप नहीं करना पड़ेगा और वीडियो को लाइक करना पड़ेगा। हम rounding off कैसे करते हैं नियरेस्ट टेंस एस्टिमेशन में, तो देखते हैं। ये नियरेस्ट टेंस है, ठीक है। नियरेस्ट टेंस में हम कैसे rounding off करते हैं, तो इसमें क्या होता है कि लाइक कोई भी नंबर है, जैसे कि हमारे पास है 26, 39, 42, 56 या 57, लाइक कुछ भी, ठीक है। अब इसमें आपको कहा जाएगा कि round these number to nearest tens, ठीक है, round these numbers to nearest tens. तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसका जो नियरेस्ट टेन में है उसमें आपको rounding off करना है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपको इसको rounding off करना है नियरेस्ट टेन से। It means ये वंस वैल्यू है और ये टेंस की वैल्यू, टेंस प्लेस वैल्यू है, ये वंस प्लेस वैल्यू है, ये टेंस प्लेस वैल्यू है। तो हमें चेंज कहाँ करना है, टेंस प्लेस की वैल्यू को चेंज करना है। किसके अकॉर्डिंग चेंज करना है, हमें जो वंस प्लेस पे नंबर है इसके अकॉर्डिंग हम चेंज करते हैं। जैसे कि मैं 26 को लेती हूँ तो 26 में वंस प्लेस 6 है और टेंस प्लेस 2 है। तो जो वंस प्लेस में अगर टेंस प्लेस को rounding off करने के लिए कहा जाएगा तब हम वंस प्लेस को देखेंगे, उससे जस्ट पहले वाले प्लेस को देखेंगे, वंस प्लेस को, कि अगर ये 5 और मोर देन 5 है, 5 और मोर देन 5 है अगर ये वाला नंबर, तो उस केस में हम क्या करेंगे कि जो टेंस प्लेस है उसमें प्लस वन कर देंगे, ठीक है। जैसे ये 6 है और इस वाले प्लेस को हम 0 बना देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, this number will be 0 and this number will be 3। Okay, तो ये इसका rounding off क्या हो जाएगा, 30 हो जाएगा, ठीक है। टेंस प्लेस का इसका rounding off क्या हो गया, 30 हो गया। और अगर लेस देन 5 होता है, लेस देन 5 होता है, कौन सा लेस देन 5 होता है, ones place less than 5 होता है। अगर ones place less than 5 होगा then हम क्या करेंगे, ये तो वैसा ही रह जाएगा, सेम यही नंबर रह जाएगा, और ये नंबर क्या हो जाएगा, ये नंबर 0 बन जाएगा।
ठीक है, तो ये ट्वेंटी हो जाएगा। rounding off करना मतलब कि ज़ीरो बनाना, जिस प्लेस को rounding off करने के लिए कहा जा रहा है उसके पहले वाले वंस प्लेस को, अगर टेंस को कहा जा रहा है तो वंस प्लेस को हमें ज़ीरो बना देना है। वंस प्लेस ज़ीरो बना देंगे और अगर ये नंबर फाइव और मोर देन फाइव है तो इसमें एक ऐड कर देंगे, और अगर ये नंबर लेस देन फाइव है तो हम इसको जो है वही लिख देंगे और इसे ज़ीरो बना देंगे। क्लियर? एक और देखते हैं हम आगे इसी तरह से थर्टी नाइन है, थर्टी नाइन है तो जो वंस प्लेस है वो क्या है, मोर देन फाइव है, मोर देन फाइव है तो क्या हो जाएगा, अगर ये मोर देन फाइव है तो नाइन क्या बन जाएगा, ज़ीरो बन जाएगा, और जो टेंस प्लेस है उसमें प्लस वन हो जाएगा, थ्री प्लस वन फोर हो जाएगा, तो ये क्या हो गया, इसका rounding off फोर्टी हो गया। नेक्स्ट देखते हैं फोर्टी टू में क्या है, वंस प्लेस क्या है यहाँ पे, लेस देन फाइव है। जब फोर्टी लेस देन फाइव है, फोर्टी टू में टू लेस देन फाइव है, देन ये टू जीरो हो जाएगा। किसी भी केस में जो वंस प्लेस है वो तो ज़ीरो ही बनेगा क्योंकि हमें round off करना है। डिपेंड करता है उसके जो बा-, बाद वाला प्लेस है, यानी कि वंस प्लेस में अगर ज़ीरो करा हमने तो जो टेंस प्लेस है उसमें अगर ये लेस देन फाइव है तो ये जैसा है वैसा ही रह जाएगा, फोर का फोर ही रह जाएगा। क्लियर? Just like this. ठीक उसी तरह फिफ्टी सेवन देखते हैं। फिफ्टी सेवन में देखिए सेवन क्या है, मोर देन फाइव है, जो मोर देन फाइव है तो इसमें प्लस वन हो जाएगा और ये तो ज़ीरो ही रहेगा, फाइव प्लस वन सिक्स हो गया। क्लियर? ऐसे और भी नंबर्स लेके देख लेते हैं, लाइक ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में one is less than five, so this place will be zero and this place will be two. Yes, why? Because this is less than five, ये फाइव से कम है इसलिए हमने इसको एज इट इज लिख दिया। क्लियर? अब हम कोई और एक नंबर ले लेते हैं, जैसे कि थर्टी थ्री। थर्टी थ्री में क्या है, this is three, three is less than five, so ones place will be zero and tens place will be three. Clear? अब यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया था, टेंस प्लेस को rounding off किया था। इन नंबर्स में हमने क्या किया, टेंस प्लेस को rounding off किया। अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं आपके बुक के अंदर, पेज नंबर नाइनटीन में ट्राई दिस के अंदर कुछ क्वेश्चंस हैं, हम लोग उन क्वेश्चंस को करते हैं अभी। तो चलिए बच्चों कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। जो पेज नंबर नाइनटीन का क्वेश्चन है हमारा ट्राई दिस का, round off these numbers to the nearest tens. अभी अभी मैंने आपको बताया था कि नियरेस्ट टेंस को कैसे round off करते हैं, तो हम यहाँ पे निकालेंगे कि नियरेस्ट टेंस को हम कैसे round off करते हैं।
मैंने जैसा बताया था आपको कि जब ऐसे नंबर्स हो, नियरेस्ट टेंस को जब round off करना हो तो क्या करेंगे, वंस प्लेस को देखेंगे। This is more than five, अगर मोर देन फाइव है देन इसमें प्लस वन कर देंगे तो ये क्या हो गया थ्री, एंड ये तो हमेशा ज़ीरो ही होगा क्योंकि round off करना है। अब नेक्स्ट देखते हैं, ये टू है, ये लेस देन फाइव है, लेस देन फाइव है तो यहाँ क्या हो जाएगा, थ्री का थ्री रह जाएगा और टू ज़ीरो में कन्वर्ट हो जाएगा। लास्ट हमेशा जीरो रखना है, बस आपको ध्यान रखना है। यहाँ देखिए ये टू है, less than five, then this is will be fifty. Here one is less than five, so this will be forty. Here nine is more than five, so it will be forty. Why? Nine is more than five, so plus one, three plus one four, four and zero forty. Next forty eight क्या हो जाएगा, eight is more than five, so it will be fifty. Okay, four plus one five and eight will be zero, fifty. Sixty four less than five, so it will be sixty. Clear? I hope कि कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे होंगे आपके। नेक्स्ट देखते हैं fifty nine, nine less than five, so it will be sixty. Next देखते हैं फिफ्टी नाइन में नाइन क्या है, मोर देन फाइव है, प्लस फाइव है, तो अगर ये प्लस फाइव है देन प्लस वन हो जाएगा, सिक्सटी हो जाएगा। नाइन्टी नाइन मोर देन फाइव है तो नाइन में प्लस वन हो जाएगा, तो यानी कि ये क्या बन जाएगा, नाइन्टी नाइन क्या बन जाएगा, हंड्रेड। नेक्स्ट फाइव, फाइव और मोर देन फाइव होता है तो क्या होता है, यहाँ पे टेन स्पेस में वन हो जाएगा प्लस, तो two two zero two twenty हो जाएगा। अब कितना भी बड़ा न्यूमरल हो, कोई भी बड़ा नंबर हो, लेकिन हमें अगर कहा जाए नियरेस्ट टेंस करने के लिए तो हम सिर्फ इन दोनों प्लेस को चेंज करेंगे, बाकी इधर के जितने भी नंबर्स होंगे वो जैसा है वैसा ही लिख देंगे हम। जैसे ये फोर्टीन रहा तो हमने फोर्टीन को कुछ नहीं करना है, फोर्टीन को एज इट इज़ लिख देना है, और यहाँ थ्री जो है वो लेस देन फाइव है तो ये फाइव हो जाएगा एंड ज़ीरो हो जाएगा। लाइक इसी तरह दूसरा नंबर जो है यहाँ पे भी क्या करेंगे हम, टू और नाइन को तो जैसा है वैसा लिख देंगे, और थर्टी सिक्स में देखेंगे क्या हो सकता है, तो ये मोर देन फाइव है तो ये क्या हो जाएगा फोर्टी। अब मैं एक और दो चार ऐसे बड़े बड़े नंबर्स ले लेती हूँ अपने आप से। ये तो आपके प्राइजेस के क्वेश्चंस थे जो है मैंने आपको बता दिए, ठीक है। अब इसमें कुछ और क्वेश्चंस भी मैं इंक्लूड कर देती हूँ, लाइक One eight five six two, ठीक है। अब एक तो मैं आपको बता रही हूँ और ये आपका होमवर्क क्वेश्चन रहेगा। ये नाइन है, पहले तो फोर्टी सिक्स हम लिख देते हैं, जैसा है वैसा लिख दिया। इन दोनों में देखना है कि हमें क्या चेंज करना है। ये नाइन है तो less than more than five है तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे प्लस वन हो जाएगा, यानी कि फोर्टी हो जाएगा। अब ये क्वेश्चन क्या है आपके लिए, होमवर्क क्वेश्चन है। इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, बताएंगे नहीं बताएंगे? बताएंगे, ओके। तो चलिए हमने क्या सीखा यहाँ पे, नियरेस्ट टेंस में हम किस तरह से round off करते हैं। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे नियरेस्ट हंड्रेड्स का, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नियरेस्ट हंड्रेड्स का। तो बच्चों अब हम लोग क्या सीखेंगे, estimating to the nearest hundred by rounding off. Rounding off के द्वारा नियरेस्ट हंड्रेड को हम कैसे एस्टिमेट करेंगे। एस्टिमेशन में मैंने आपको बताया था कि एस्टिमेशन में हमें वैल्यूज़ पता होती हैं, जो वैल्यूज़ पता है हमें तो उन्हीं वैल्यूज़ को हमें क्या करना है, rounding off के द्वारा नियरेस्ट हंड्रेड को एस्टिमेट करना है। It means मान लीजिए कि आपके पास कोई नंबर है लाइक 841, ये नंबर आपको दिया हुआ है। अगर आपको कहा जाएगा कि इसके नियरेस्ट हंड्रेड को आपको rounding off करना है, ठीक है, तो नियरेस्ट हंड्रेड को जब बोला जाता है, जब नियरेस्ट टेंस को बोला जा रहा था, तब उस टाइम हम लोग किसको देख रहे थे, हम लोग वंस वैल्यू को देख रहे थे, वंस प्लेस की वैल्यू को देख रहे थे। लेकिन जब यहाँ पे नियरेस्ट हंड्रेड को rounding off करने के लिए कहा जाएगा तो उस टाइम हम किसको देखेंगे, हंड्रेड से पहले वाला प्लेस कौन होता है, टेंस प्लेस। तो वंस टेंस हंड्रेड, तो टेंस प्लेस को हम देखेंगे कि टेंस प्लेस सेम कंडीशन और रूल्स सारे वही होंगे। क्या होंगे रूल्स, अभी पढ़ा ना हमने कि रूल्स क्या होंगे कि अगर ये नंबर फाइव और मोर देन फाइव है तो इसमें प्लस वन हो जाएगा उसके बाद वाले प्लेस में, और ये प्लेसेस ज़ीरो में कन्वर्ट हो जाएंगे, ये दोनों ही, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे फोर है तो ये क्या है, लेस देन फाइव है। जब लेस देन फाइव है तो ये दोनों ज़ीरो हो जाएंगे, ये दोनों प्लेस तो ऐसे भी ऑलरेडी ज़ीरो होने ही थे, लेकिन यहाँ पे कुछ भी एडिशन नहीं होगा, ये जैसा है वैसा ही रह जाएगा। क्लियर। अब मैं अगर ले लेती हूँ सेवन हंड्रेड फोर्टी सिक्स, ठीक है। अगर यहाँ पे कहता कि टेंस प्लेस को rounding off करना है तो हम वंस को देखते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर हंड्रेड प्लेस को कहा जा रहा है तो हम टेंस को देखेंगे। टेंस क्या है, फोर है, जो कि लेस देन फाइव है। अगर ये लेस देन फाइव है तो ये एज it is लिख देंगे हम सेवन, और ये दोनों प्लेसेस ज़ीरो में कन्वर्ट हो जाएंगे। क्लियर। अब ऐसे ही हम यहाँ पे लेते हैं अगर फाइव नाइन्टी थ्री, ठीक है, फाइव नाइन्टी थ्री जो नाइन है यानी कि जो टेंस प्लेस है, हंड्रेड्स का हम कर रहे हैं, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। यहाँ पे हंड्रेड्स प्लेस का rounding off किया जा रहा है, तो हंड्रेड्स प्लेस के लिए हम टेंस को देखेंगे, एक प्लेस पहले को देखेंगे। तो यहाँ पे नाइन है जो कि मोर देन फाइव है, तब हम यहाँ पे प्लस वन कर देंगे। नाइन जो मोर देन फाइव है तो हम यहाँ पे प्लस वन कर देंगे, यानी कि सिक्स, और ये दोनों प्लेसेस ज़ीरो बन जाएंगे। क्लियर।
अब अगर कोई एक नंबर और लेती हूँ मैं सेवेंटी फोर, ठीक है, तो यहाँ पे टेंस प्लेस को देखेंगे, ये भी मोर देन फाइव है, तो यहाँ पे प्लस वन हो जाएगा, यानी कि फोर हंड्रेड हो जाएगा ये। अब इसी तरह से कोई नंबर मैं ले लेती हूँ, जैसे three hundred, three thousand six hundred twenty seven, ठीक है, ये चार डिजिट का ले लिया मैंने। इसमें कहा जा रहा है आपको rounding off करने के लिए नियरेस्ट हंड्रेड को, तो यहाँ हमें हंड्रेड प्लेस क्या है, सिक्स है, तो हम टेंस को देखेंगे, टेंस टू है जो कि लेस देन फाइव है, तो ये क्या हो जाएगा, ये प्लेस का थ्री जैसे का वैसे ही लिख देंगे, जैसा है वैसा नंबर्स, जितने भी नंबर्स इधर होंगे वो ऐसे ही लिख देंगे, और हमें सिर्फ इन नंबर्स का ध्यान रखना है अगर हंड्रेड्स के लिए कह रहा है। अगर टेंस के लिए कहता तो हम सिर्फ इन दो प्लेसेस को देखते हैं, बाकी जो नंबर जैसे हैं हम वैसे लिख देंगे। अब यहाँ पे हंड्रेड्स के लिए कह रहा है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो ये टू है जो कि लेस देन फाइव है, तो ये सिक्स का सिक्स ही रह जाएगा, बाकी दो प्लेसेस ज़ीरो बन जाएंगे। क्लियर। एक और नंबर ले लेती हूँ मैं यहाँ पे, one two three four eight, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हम इन्हीं दो प्लेसेस को, तीनों प्लेसेस को हमें देखना है, बाकी को देखना नहीं है, तो बाकी हम एज it is लिख देते हैं, ट्वेल्व वैसे का वैसे। अब ये फोर जो है लेस देन फाइव है, तो ये ये वाला प्लेस जैसा है, थ्री का थ्री रह जाएगा, बाकी दो प्लेसेस ज़ीरो हो जाएंगे। I hope कि समझ में आ रहा होगा आपको। अगर नहीं समझ में आ रहा कोई कॉन्सेप्ट तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। अब इसी के कुछ और नंबर्स लेती हूँ मैं, लाइक, ठीक है, ये ले लिया मैंने। हमें क्या देखना है, हमें करना क्या है, हमें हंड्रेड्स प्लेस को rounding off करना है, तो हम सिर्फ हंड्रेड्स इन तीनों प्लेसेस को देखेंगे, बाकी places two thirty three and eight हम लिख देंगे जैसे है वैसे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये फोर है और ये नाइन है, ये नाइन है जो कि मोर देन फाइव है, मोर देन फाइव है तो यहाँ पे प्लस वन हो जाएगा, यानी कि ये फाइव हो गया और ये दोनों प्लेसेस ज़ीरो में कन्वर्ट हो जाएंगे। क्लियर। तो ये हो गया एस्टिमेशन, क्योंकि यहाँ पे क्या था, हमें वैल्यूज़ पता थी, ये सारी वैल्यूज़ हमें मालूम थी, हमने क्या किया, उसका एस्टिमेशन किया, एस्टिमेशन में rounding off किया। अब इसी तरह से हर एक नंबर्स में आएगा, जैसे टेंस का पढ़ लिया हमने, ये हंड्रेड्स का पढ़ लिया, अब हम लोग इसमें थाउजेंड्स का भी देखेंगे, ठीक है। अब ये आपको एक सीक्वेंस समझ में आ गया कि किस तरह से होता है। तो मैं कुछ नंबर्स में अभी आपको कुछ क्वेश्चंस बनाऊंगी, बताऊंगी, जिसको अलग अलग मैं वंस का, टेंस का, हंड्रेड्स का और थाउजेंड का, चारों का करके आपको मैं दिखाऊंगी। फिर कुछ क्वेश्चंस करेंगे तो हमारे कॉन्सेप्ट क्या हो जाएंगे, क्लियर हो जाएंगे। हो जाएंगे ना? यस, ज़रूर हो जाएंगे। तो चलिए आप देखते हैं आगे हम कुछ क्वेश्चंस जो हम टेबल के फॉर्म में देखते हैं एक बार।
तो बच्चों आप लोगों को यहाँ पे एक टेबल दिख रहा होगा, दिख रहा है ना, खाने वाला टेबल नहीं, ये टेबल है हमारा नंबर्स के बारे में नियरेस्ट rounding off करने के लिए मैंने अलग अलग प्लेसेस की टेबल बनाई है, है ना। डिनर वाला या लंच वाला टेबल नहीं है, ये पढ़ाई वाला टेबल है, ठीक है। तो पढ़ाई वाले टेबल में हम लोग क्या देखते हैं कि मैंने यहाँ पे नंबर्स लिखे हैं कुछ, यहाँ पे यहाँ क्या लिखा है, rounding off these numbers to nearest tens, rounding off these numbers to nearest hundreds, rounding off these numbers to nearest thousands, ठीक है। तो सबसे पहले हम इस नंबर के साथ गेम खेलते हैं, ठीक है। क्या गेम खेलते हैं, तो देखिए ये नंबर दिया हुआ है, इसमें हमें नियरेस्ट टेंस का rounding off करना है। नियरेस्ट टेंस प्लेस क्या है, यहाँ पे लिखते हैं दोबारा से eight five four three nine. Tens का करना है हमें, तो हम इन दो प्लेसेस को देखेंगे सिर्फ, बाकी को क्या करेंगे एज इट इज़ लिख देंगे। नीचे भी लिख सकते हो आप लोग, मैं एक बार यहाँ पे लाइन खींच देती हूँ इनके बीच। चलिए, तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं, एट फाइव फोर को तो हम एज इट इज़ लिख देंगे, और यहाँ क्या देख रहे हो वंस प्लेस पे, जब टेंस का निकालना तो वंस प्लेस को देखेंगे, मोर देन फाइव है तो ये फोर बन जाएगा और ये ज़ीरो, यानी कि यहाँ हमारा नंबर क्या हो गया eight five four four zero, जहाँ हमें नियरेस्ट टेंस करना था, नियरेस्ट टेंस में rounding off करना था, तो ये निकल गया टेंस के लिए। इसी नंबर को हमें नियरेस्ट हंड्रेड्स में करना है, तो फिर से ये वाला नंबर हम यहाँ लिखते हैं एट फाइव फोर थ्री नाइन, ठीक है। अब इसमें देखिए नियरेस्ट हंड्रेड को करना है, तो हम क्या करेंगे, सिर्फ इस तीन प्लेसेस को देखेंगे, एट फाइव को हम एज इट इज़ लिख देंगे। अब फोर हंड्रेड थर्टी नाइन यहाँ पे बचा, तो इसमें क्या है, इसमें टेंस प्लेस पे थ्री है जो कि लेस देन फाइव है, तो फोर का फोर ही रह जाएगा, कुछ भी ऐड नहीं होगा क्योंकि ये लेस देन फाइव है, और ये दोनों प्लेसेस ज़ीरो हो जाएंगे, यानी कि नंबर क्या हो गया डबल ज़ीरो। क्लियर। अब नियरेस्ट थाउजेंड के लिए देखते हैं, तो फिर से हम ये नंबर लिखते हैं, ठीक है। अब इसमें थाउजेंड्स के लिए देखने के लिए हम थाउजेंड्स प्लेस तक को चेक करेंगे। ये एट को हम एज इट इज़ लिख देंगे। अब थाउजेंड्स प्लेस ये है तो हम हंड्रेड्स प्लेस को देखेंगे। हंड्रेड्स फोर है जो कि लेस देन फाइव है, अगर लेस देन फाइव है तो फाइव का फाइव एज इट इज़ हो जाएगा ये वाला प्लेस, और बाकी प्लेसेस ज़ीरो हो जाएंगे, यानी कि eight five zero zero zero. Clear. Same चीज़ यहाँ भी वही होगी, यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, नियरेस्ट टेंस के लिए करना है तो हम पहले एक बार सारे टेंस को देख लेते हैं। Seven eight four three six, तो यहाँ क्या हो गया, ये दोनों प्लेस को देखेंगे, सेवन एट फोर तो जैसा वैसा लिख देंगे, ये मोर देन फाइव है तो ये फोर्टी हो जाएगा। अब इसमें देखते हैं five four eight two nine, फाइव फोर एट लिख लिया, टू नाइन है तो ये मोर देन फाइव है, तो ये क्या हो जाएगा, इसमें प्लस वन कर देंगे यानी कि थर्टी हो जाएगा ये। Similarly two three one six four, इसमें भी हम इन दो प्लेसेस को देखेंगे, ये टेंस वाला कर रहे हैं हम इसलिए, ठीक है। Two thirty one as it is आ जाएगा, ये सिक्सटी फोर है, four is less than five, so it will be sixty, तो ये नंबर हो जाएगा, ठीक है। ये वाला मैं करूँगी नहीं, ये तो करेंगे आप। चलिए अब नियरेस्ट हंड्रेड में देखते हैं इस नंबर को, seven eight four three six, nearest hundred में हंड्रेड प्लेस तक को देखेंगे, सेवन एट फोर के बाद क्या है, थ्री है जो कि लेस देन फाइव है, टेंस प्लेस में लेस देन फाइव है तो फोर का फोर रह जाएगा, बाकी जीरो हो जाएंगे, तो नंबर क्या हो गया। अब दूसरा नंबर लेते हैं यहाँ पे जो कि है five four eight two nine, ठीक है। यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, हंड्रेड प्लेस तक को देखेंगे, फाइव फोर तो आ गया ऐसे ही, एट के बाद टू है जो कि लेस देन फाइव है तो एट का एट रह जाएगा, दो जीरो हो जाएंगे। Clear. Next number will be two three one six four, तो यहाँ भी हंड्रेड प्लेस तक को देखेंगे हम, टू थ्री हंड्रेड प्लेस में यहाँ पे वन है और इससे पहले सिक्स है, six is more than five, so यहाँ क्या हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा यानी कि two and then zero zero. Clear. अब ये वाली लाइन आपको बनानी है, ठीक है। अब हम थाउजेंड वाला देखते हैं इसका, seven four eight seven eight four three six, thousand है तो हम थाउजेंड प्लेस तक को देखेंगे, सेवन का सेवन एज इट इज हो जाएगा, थाउजेंड प्लेस पे एट है तो उससे बाद वाला यानी कि हंड्रेड प्लेस वाला फोर है जो कि लेस देन फाइव है तो एट का एट रह जाएगा और बाकी प्लेसेस ज़ीरो में कन्वर्ट हो जाएंगे, ठीक है। आपको ये भी ध्यान देना है कि कौन से प्लेस को round off करने के लिए कह रहा है, उसके अकॉर्डिंग हम इसको round off करेंगे कोई भी नंबर जो दिया हुआ होगा, ठीक है। तो ये अभी आपको ध्यान में रखना है। टू नाइन थाउजेंड प्लेस को चेक करेंगे, फाइव फोर एट जो है वो मोर देन फाइव है तो ये फाइव हो जाएगा और एक दो तीन ज़ीरो, ठीक है। फोर के बाद एक दो तीन डिजिट है, तीन ज़ीरो, तो ये हो गया हमारा। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ भी थाउजेंड प्लेस तक को देखेंगे, टू को लिख देंगे वैसे का वैसा, जितने प्लेस तक को बोला है उतने प्लेसेस को देखना है, बाकी प्लेसेस जो एक्स्ट्रा आ रहे हैं उन नंबर्स को हम वैसे ही लिख देंगे। ये थ्री है, इसके बाद वन है जो कि लेस देन फाइव है तो थ्री का थ्री हो जाएगा और बाकी प्लेसेस जीरो में कन्वर्ट हो जाएंगे। क्लियर। तो इस तरह से करेंगे हम rounding off प्लेसेस के अकॉर्डिंग, किस प्लेसेस को करना है उसके अकॉर्डिंग rounding off करेंगे। अब ये वाला जो नंबर है ये आपके लिए है होमवर्क क्वेश्चन, ठीक है।
ये सारे प्लेसेस का आप प्रैक्टिस करेंगे घर पे, प्रैक्टिस करके मुझे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताएंगे कि six thousand sixty four thousand one hundred thirty two का नियरेस्ट टेंस वैल्यू क्या होगा, थाउजेंड प्लेस वैल्यू क्या होगा और नियरेस्ट थाउजेंड हंड्रेड प्लेस वैल्यू क्या होगा। तो ये सारी चीज़ें आपको बतानी है मुझे कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये सारे कॉन्सेप्ट समझ में आ गए होंगे। अब इसके बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे, इस एस्टिमेशन का कैसे हम सम निकालते हैं, कैसे डिफरेंस निकालते हैं, कैसे मल्टीप्लिकेशन करते हैं, वो सारी चीज़ें हम नेक्स्ट क्लास में सीखेंगे, ठीक है। तो आज की क्लास मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक आप इन नंबर्स का प्रैक्टिस करते रहिए, इस तरह के क्वेश्चंस की और भी ज़्यादा प्रैक्टिस करिए और इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ठीक है, और लाइक भी कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए tata bye bye, see you, take care and all the best.